और आज मैंने बनाए है यह कैबिच के भजी है इनको आप मॉर्निंग में बच्चों के टिफिन में भी डख सकते हैं शाम के स्नेक्स चाय के साथ भी आप इनको ले सकते हैं और देख तो बिना इसकिप किये पूरी वीडियो देखें तो गाइज स्टार्ट करते हैं रेसिपी में बच नहीं के लिए हमने चाहिЙे के पित सब्वाब ये हो कि अब अब हमें के जही ऑजरिए इसके जो ऊपर के सब्सक्रते होते खराब निकाल देना है और अच्छे से धोलेना है इसको उपर से चर्भी लंभी कर लेनी है गें इस तरह से जैसे प्याज गयं हम यंपके हसे करनेर लच्छी निकालते हैं तरह से मैंदी है और इससे कवह क्वेशें लच्छी निकाल देना आए अब हमें क्या करने कि मैं इसको एक बावलों ट्रास्पर कर लेना है और यह हरा दनिया है कि इसकी मैंने बारीक अच्छे से दोपके और कटिक कर दी है और अब हम इसमें कुछ मसाले एड़ करेंगे तो सबसे पहले हम एड़ कर रहे हैं इसमें बेशन बेशन आप अगर इसकी जो घॉल बना रहे हैं वह अगर पतला हो जाए तो आप और भी इसमें बेशन एड़ कर सकते हैं और अब हम इसमें मसाले एड़ करेंगे तो सबसे पहले मैं एड़ कर रही हुए अद्रक लसुन जिसको मैंने थुड़ा बारी कोट लिया है और यह है हरी मिर्च एक हरी मिर्च मीडियम यह मीडियम तीक ही है और अब हमें इसमें एड़ कर रही हूँ थोड़ी सॉंप इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इसमें तो आप इसको इसकी पना करें और यह है दर्या पावडर और एक चमच ही मैंने इसमें लाल मिर्चेड किये अगर आपको तीका कम पसंदे तो आप कम कर सकते हैं इसमें से अधा चमच अमचूर पावडर की जगें आप नीवू का रस भी ले सकते हैं अगर आपके पास अमचूर पावडर नहीं हो तो आप एक आदा नीवू का रस काटके उसको निकालके इसमें डाल सकते हैं और स्वाद अनुसार नमक और अब हमीं क्या करना है पाने से इसको हलका बोल बना लेना है इसका पानी थोड़ा थोड़ा करके अड करना है क्योंकि पाने ज्याद डालने से यह जल्न पतला हो जाएगा और बेशन बेशन आलग हो जाएगा और जो यह कैविच है पत्ता गोभी इसके ओपर बेशन का बेशन कोटनी होगा तो इसलिए पानी जब डाले घोल बनाती समय तो थोड़ा थोड़ा एड़ करें एक बार में ज्यादा एड़ नहीं करें पानी को और इस तरह से हमें इसका बना लेना है इसको ठीकी रखना फटला नहीं करना है इधर यह ओईल गरम हो चुका है तो अब गरम हो चुका है तो हमको इस तरह से इसमें को थोड़ा दबाक के और फिर उनकी सेप हलकी सेब देके तुम हो इसमें डालना, तक in तरह से ऐसमें डीक हो जाए इस तरह से अरको उसके साब बजकेर डालने, अधरे le exclusively हाई फ्लेम पर पकने देना है एक पार गैस को हाई फ्लेम पर और को गरम करने के पार थोड़ा मीडियम कर दें क्योंकि यह बहुत जल्दी सिक्के रैडी होते हैं कि मुठा और इस तरह से अंताय आरवम हम ने को कप्रम सकने में और देले में लिए मेरं दूश गया दालें मैं को स्भेवम प्रमाने महीं में आपको जो लोग लसुन प्याज नहीं खाते हैं वो इसमें लसुन प्याज नहीं एड़ करें और यह देखिए गाई इस तरह से अमको पलट देना रहे देखिए एक साइड से कितने अच्छे से सिक्के रेडी हुए हैं गॉल्डन ब्राउन और यह बहुत जल्दी सिक्के रेडी होते हैं तो हमारा जो गैस का फ्लेम है हमें मेडियम ही रखना है एक बार अच्छे से ओलो गरम होने के बाद नहीं तो यह बहुत जल्दी सिक्के और जल भी जाते हैं तो इसलिए मेडियम फ्लेम पर यह क्रिस्पी भी बनके रेडी होगे और यह देखे गाइस यह बनके ओचुके हैं रेडी यह देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी बनके रेडी हुए हैं कैबिच के बजिए और अब हमें इनको भार निकाल लेना है कि हम कि ढाल आई तेखहेखाए आप इसको च्छत पट बनाके रेडी कर सकते हैं हल्की फुलकी भूक में भी इसको हम जल्दी से बना के रेड़ी कर सकते हैं और अगर बच्चे डिमांड कर रहे हैं तब भी हम इसे जल्दी से बना के रेड़ी कर सकते हैं तो यह देखिए गाइस के भजिए कितने अच्छे से बनके रेड़ी हुए हैं आप सुबह श्याम के नास्ते में इनको बना के खाईए और यह है हरे धनिया टमाइटर की चटनी और इसे आप बच्चों को इसकूल टिपिन में भी रख सकते हैं यह बहुत हेल्पी है और गाइज अगर आपको और यह देखिए कितने क्रिस्पी है चट्टे के साथ एंजोई कीजिए कैबिच के भजिए और अगर गयज आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो पर लाइक कमेट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले जो मेरे चैनल पर नए हैं वह सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें और जो मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन है वह आपके पास आए और मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाए बाए टेक केर रादे रादे